नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने खुद के YouTube चैनल पर, जिसका नाम है Chachakefacts. मेरा नाम है नितिन और आज मैं आपको दिखाने वाला हूं दुनिया की आखिरी सड़क। भूल कर भी अकेले मत चले जाना यहां। उत्तरी ध्रुव के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जो पृथ्वी का सबसे सुंदर उत्तरी बिंदु है। यह वह बिंदु है जहां पर पृथ्वी की धुरी घूमती है। यह नॉर्वे का आखिरी छोर है। यहां से आगे जाने वाले रास्ते को ही दुनिया की आखिरी सड़क माना जाता है। इसका नाम E69 है, जो पृथ्वी के छोर और नॉर्वे को जोड़ती है। यह वो सड़क है जहां से आगे कोई सड़क ही नहीं है, बस बर्फ ही बर्फ और समुद्र ही समुद्र दिखाई देता है। वैसे हम में से अगर कोई किसी तरह से यहां पर पहुंच जाए तो हंड्रेड परसेंट ये आखिरी सड़क नहीं रहेगी, क्योंकि हम हिंदुस्तानी जुगाड़ बहुत बढ़िया लगाते हैं। खैर, दरअसल E69 एक हाईवे है जो करीब चौदह किलोमीटर लंबा है। इस हाईवे पर ऐसी कई जगह हैं जहां अकेले पैदल चलना या गाड़ी चलाना भी मना है। अब बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई अगर हाईवे है तो यहां पर पराठे मिलेंगे, है ना, आलू के मक्खन डाल के लस्सी मिलेगी और सलाद मिलेगा, नान मिस्सी मिलेगी। तो ये आपके आगरा जयपुर हाईवे की बात नहीं हो रही, E69 हाईवे के बारे में बात हो रही है। कई लोग एक साथ हो तभी आप यहां से गुजर सकते हैं, उसके अलावा नहीं। इसके पीछे वजह यह है कि हर तरफ बर्फ की मोटी चादर बिछी होने के कारण यहां खो जाने का खतरा हमेशा बना रहता है। यानी कि अगर आप आइस पाइस, छुपन छुपाई, हाइड एंड सीक नहीं भी खेल रहे तो यहां का वातावरण, यहां का एटमॉस्फेयर, यहां की जगह खिलवा देगा। उत्तरी ध्रुव के पास होने के कारण यहां सर्दियों के मौसम में ना तो रातें खत्म होती हैं और ना ही गर्मियों में सूरज डूबता है। कभी-कभी तो यहां लगभग छह महीने तक सूरज चमकता ही नहीं। सर्दियों में यहां का तापमान माइनस तिरालीस डिग्री से माइनस छब्बीस डिग्री सेल्सियस के बीच बना रहता है, जबकि गर्मियों में तापमान का औसत जमाव बिंदु जीरो डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इतनी भयंकर ठंड पड़ने के बावजूद यहां लोग रहते हैं। पहले यहां सिर्फ मछली का कारोबार होता था। 1930 से इस जगह का विकास होना शुरू हुआ। करीब चार साल बाद यानी 1934 में यहां के लोगों ने मिलकर फैसला किया कि यहां सैलानियों का भी स्वागत किया जाना चाहिए ताकि उनकी कमाई का एक अलग जरिया बने। अब दुनिया भर से लोग उत्तरी ध्रुव घूमने के लिए अब दुनिया भर से उत्तरी ध्रुव अब दुनिया भर से लोग उत्तरी ध्रुव घूमने के लिए आते हैं। यहां उन्हें एक अलग दुनिया में होने का एहसास होता है। ये सेम एहसास ऐसा है जैसा आप गुड़गांव से गाजियाबाद के बीच का देखते हैं। यहां डूबता हुआ सूरज और पोलर लाइट्स तो देखते ही बनता है। गहरे नीले आसमान में कभी हरी तो कभी गुलाबी रोशनी देखने को मिलती है। यह रात के समय दिखाई देता है जब आसमान में घुप अंधेरा छाया रहता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर पसंद आई तो ये जो काला सा बटन है लाइक का, इसे आप दबा के नीला कर दीजिए। और चैनल पर पहली दफा आए हैं और जानते रहना चाहते हैं कुछ रोचक, कुछ अमेजिंग, कुछ interesting facts के बारे में, तो अपने इस खुद के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मेरा नाम नितिन है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मुलाकात करूंगा आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।